नमस्कार, मैं अनूप मिश्रा ZEE DIGITAL में आप सभी का स्वागत करता हूं। कैंसर की बढ़ती बीमारी हम सब के लिए अब परेशानी का सबब है। आलम यह है कि न केवल आम आदमी बल्कि फिल्म सितारे और सीनियर पॉलिटिशियन भी तेजी से इस कैंसर का शिकार होते जा रहे हैं। क्या वजह है कि समाज का हर वर्ग कैंसर की चपेट में आता जा रहा है? इस बाबत बात करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद हैं मैक्स ऑन्कोलॉजी डिपार्टमेंट के डायरेक्टर डॉक्टर मीनू वालिया जी। नमस्कार मैम, ZEE DIGITAL में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मैम, इस समय कैंसर की बीमारी ने न न केवल आम आदमी बल्कि फिल्म स्टार सोनाली बेंद्रे का भी एग्जाम्पल आया, इससे पहले भी कई फिल्म स्टार्स आए, पॉलिटिशियंस को तेजी से शिकार बनाया है। तो क्या वजह है कि हर वर्ग में तेजी से कैंसर की बीमारी बढ़ती जा रही है? खासकर इधर देखें कि जो life style को लेकर, अपनी जीवन शैली को लेकर काफ़ी चिंतित रहते हैं फिल्म स्टार्स, वो भी इस बीमारी का शिकार हो रहे हैं। तो आपको क्या वजह लगती है इसके पीछे?
बहुत सारे फिल्म स्टार्स, बहुत सारे सेलिब्रिटीज़ आज की डेट में अगर हम देखें तो कैंसर से पीड़ित हो रहे हैं। आ, पर जानने वाली बात यह है कि अगर जब एक सेलिब्रिटी को कैंसर होता है तो वो हेडलाइंस बन जाता है और पूरे देश में एकदम से आग की तरह खबर फैलती है। पर फैक्ट है कि सिर्फ सेलिब्रिटीज़ में ही कैंसर नहीं होता, कैंसर से कोई भी प्राणी अछूता नहीं है। मतलब चाहे वो मेल हो या फीमेल हो या मैं कहूँगी कि आ, दुनिया के किसी भी भाग में हो या आ, अमीर हो या गरीब हो, मतलब कोई भी कैंसर जो है वो किसी भी चीज़ में ना कास्ट, ना हिंदू देखता है, ना मुसलमान देखता है, ना कास्ट का डिफरेंस करता है, ना क्रीड का, ना सेक्स का, किसी भी चीज़ में मतलब कैंसर से ऑलमोस्ट हर प्राणी आज की डेट में पीड़ित होने की संभावना रखता है। और कैंसर का इंसिडेंस हमारे देश में कोई डाउट नहीं है, काफ़ी बढ़ता जा रहा है और आने वाले टाइम में शायद हमें और भी बहुत ज़्यादा कैंसर के मरीज़ देखने को मिलेंगे।
मैम, जहाँ तक कैंसर की बात करते हैं तो एक जनरल परसेप्शन है कि जो लोग अल्कोहल पीते हैं, जो लोग तंबाकू खाते हैं, जो लोग सिगरेट पीते हैं, उनको ये माना जाता है कि ये कैंसर का शिकार हो सकते हैं। लेकिन बहुत सारे केसेस ऐसे हैं कि ना ही वो सिगरेट पीते हैं, ना ही वो शराब पीते हैं, ना ही वो तंबाकू चबाते हैं, बावजूद इसके वो कैंसर का शिकार हुए हैं। आपको क्या लगता है कि इस समय कैंसर की सबसे बड़ी वजह और कौन सी हैं?
देखो, मेजॉरिटी ऑफ द cancer के जो रिस्क फैक्टर्स होते हैं वो लाइफस्टाइल रिलेटेड ही होते हैं।
हम्म।
ये कहना बिल्कुल गलत होएगा कि अगर हम ये सब तंबा तंबाकू नहीं ले रहे या ये सब नहीं ले रहे तो उसको कैंसर नहीं हो सकता। जिन लोगों में ये लाइफस्टाइल रिलेटेड फैक्टर्स हैं, मतलब अगर वो अल्कोहल लेते हैं, स्मोक करते हैं, टोबैको किसी भी फॉर्म में लेते हैं, ये सारी चीज़ें को लेते हैं तो उनमें कैंसर होने का चांस बहुत बहुत ज़्यादा होता है कंपेयर टू अ पर्सन जो ये सब सेवन नहीं करता। पर यस, बाकी लोगों में इन सेवन के बावजूद भी, ना करने के बावजूद भी कैंसर होने का चांस रहता है, क्योंकि कैंसर के कारण सिर्फ यही नहीं है, और भी बहुत कारण है। सबसे बड़ा कारण तो आज की डेट में मैं कहूँगी कि जिस तरह से हमारा एनवायरनमेंट दूषित होता जा रहा है, हमारी हवा, हमारा खान पान, हमारा रहने का तरीका जिस तरह से ये ख़राब होता जा रहा है, वो सबसे बड़ा कारण है कैंसर का। तो अगर हम देखें कि हमारे जो एयर Pollution है, दिल्ली को कहा जाता है कि दुनिया की सबसे ज़्यादा प्रदूषित शहरों में से हमारी दिल्ली है। तो ये प्रदूषण जो है, it is known to be a carcinogenic factor, मतलब इसको कहा गया है, इसको साइंटिफिकली प्रमाणित किया गया है कि ये कैंसर कॉज करने के लिए ये बहुत इम्पॉर्टेंट फैक्टर है। तो इतनी सारी चीज़ें हैं, हमारे जो खान पान में इतनी मिलावट वगैरह होती है, हमारा लाइफस्टाइल जो काफ़ी सेडेंट्री होता जा रहा है। जैसे आ, हमारी मेडिकल टर्म्स में एक एक टर्म चलती है कि sitting is the new smoking. जो स्मोकिंग या तंबाकू जितना जितनी बीमारियों को करता है, उसी तरह से जो हमारा सेडेंट्री लाइफस्टाइल है, एक्सरसाइज नहीं करना या सिर्फ बैठने वाला जो काम वगैरह रहता है जिन लोगों का, absence of physical activity, that itself is a very lot of risk factor for these non communicable diseases, और कैंसर भी उनमें से एक है।
मैं दोनों को थोड़ा सा मैं दोनों को थोड़ा सा अलग अलग करना चाहूँगा, Pollution और life style को। यदि हम सिर्फ Pollution की बात करें, क्योंकि दिल्ली में रहने वाला हर शख्स Pollution झेलने के लिए मजबूर है, वो चाह के भी कुछ नहीं कर सकता। तो Pollution किस तरीके के कैंसर का कारण बनता है और वो किस तरीके से नज़र आता है हमें कि हम पहचान सकें कि Pollution की वजह से ये सिम्टम्स हमारे बॉडी में आ गए हैं और ये कैंसर बन सकते हैं। जी।
सो Pollution चाहे कोई भी होए, चाहे वाटर Pollution हो, चाहे फूड Pollution हो, फूड में खाने में मिलावट हो या एयर Pollution हो, ये सारे के सारे फैक्टर्स कैंसर के लिए कारण बन सकते हैं।
हम्म। हम्म।
अगर हम सिर्फ एयर Pollution की ही बात करते हैं तो हमने देखा है तकरीबन हर साल दिल्ली में दिवाली के आसपास, दिवाली के बाद ये जो धुआं जो है वो तो Pollution हमें दिखाई देता है, और Pollution आ, जो जिस तरह से कैंसर वगैरह कॉज करता है उसको आप अलग से तो नहीं बता सकते कि एकदम से कैंसर हो रहा है, क्योंकि जानने वाली बात यह है कि कैंसर में कोई एक ऐसा सिम्टम नहीं है जो कहे कि हाँ ये कैंसर का ही सिम्टम है।
हम्म।
जैसे एयर Pollution वगैरह से बहुत कॉमनली आप देखेंगे कि बच्चों में अस्थमा होता है, सांस की तकलीफ़ें होती है, बुज़ुर्गों में सांस की तकलीफ़ बढ़ जाती है, दमे की शिकायत होती है, खांसी वांसी बढ़ जाती है। तो जो अगर lung cancer है वो भी इन्हीं सिम्टम से प्रेजेंट करता है, और यही कारण है कि शुरुआत की स्टेज में बहुत देर तक ये कई बार बीमारियाँ पकड़ी नहीं जाती, बिकॉज़ मरीज़ भी यही सोचता है कि शायद उसको मौसम चेंज होने की वजह से, Pollution की वजह से ये सारी चीज़ें हो रही हैं। तो एक आपने गवर्नमेंट के बड़े बड़े होर्डिंग देखे होंगे, हर तरह हर तरफ लोगों को ये चेतना देते हुए कि तीन हफ्ते से लंबी खांसी है तो वो टीबी हो सकती है। All I want to say is कि अगर तीन हफ्ते से लंबी खांसी है वो टीबी ज़रूर हो सकती है, पर अगर वो टीबी की दवाइयों से रिस्पांस नहीं आ रहा या टीबी के टेस्ट में पकड़ा नहीं जा रहा तो वो कैंसर भी हो सकता है, वो lung cancer भी हो सकता है और हमें lung cancer के टेस्ट भी ज़रूर करा लेने चाहिए।
यानी कि तीन हफ्ते से ज़्यादा यदि आपको लगातार खांसी आ रही है तो मान लें कि आपको या तो टीबी है या तो आप कैंसर की तरफ बढ़ रहे हैं। खांसी को लेकर एक मिथ और है कि जनरली लोग इंतज़ार करते हैं कि हर खांसी के बाद जो कफ आता है, कफ में ब्लड देखते हैं, और ख़ासकर जो स्मोकर्स का तो ये दौर होता है कि जब भी खांसी होगी तो वो मानते हैं कि जब तक कफ नहीं आ रहा है तब तक वो कैंसर से उनका बचे हुए हैं। तो ये मिथ कितना सच उतना है और इससे हम कितना अलर्ट रहें?
यस, अगर बलगम में खून आता है तो कैंसर होने की काफ़ी ज़्यादा संभावना होती है। ट्यूबरक्लोसिस वगैरह में भी बलगम में खून आ सकता है, पर उसका मतलब नहीं है कि अगर आपको खांसी चली जा रही है और बलगम में खून नहीं आ रहा तो कैंसर नहीं है।
हम्म।
हर बार lung cancer बलगम में खून के साथ नहीं प्रेजेंट होता।
जी।
कई बार हो सकता है सिर्फ आपकी आवाज़ ही भारी हो रही है, आवाज़ चेंज हो रही है, या वज़न लूज़ हो ही जा रहा है, या लगातार खांसी चल रही है, या फिर चेस्ट में पेन हो रहा है, तो lung cancer बहुत अलग तरीकों से भी प्रेजेंट कर सकता है।
हम्म। यानी कि यदि सीने में दर्द हो रहा है, आपको लगातार खांसी आ रही है, आपका वेट रिड्यूस हो रहा है, तो ये सारे सिम्टम्स जब आपको बॉडी में एक साथ दिखने लगें तो आप थोड़ा सचेत हो जाएं। चलिए अब मैं तेज़ी से बढ़ता हूँ अपनी life style की तरफ। life style, अभी आपने जिक्र किया कि sitting is also a smoking like a smoking habit, तो आप मैं इसको एलोबरेट करें कि किस तरीके की हमारी life style है कि वो हमें कैंसर की तरफ ले जा सकती है।
मतलब आ, अगर हमारा सेडेंट्री लाइफस्टाइल है, मतलब physical activity ज़्यादा नहीं है, एक्सरसाइज वगैरह हम नहीं कर रहे हैं, उसके अलावा अगर हमारे खान पान में तंबाकू का सेवन हो रहा है और शराब का सेवन हो रहा है, एंड हम लोग ये कहते हैं कि अगर कोई इंसान शराब और तंबाकू दोनों ले रहा है तो उसका जो रिस्क फैक्टर होता है वो एडिटिव नहीं होता, वो मल्टीप्लिकेशन के फैक्टर से बढ़ जाता है।
हम्म। हम्म।
इसके अलावा अगर हम सतर्क नहीं हैं, अच्छा खान पान नहीं करते हैं, हेल्दी फूड नहीं खाते हैं, एनफ मात्रा में पानी वगैरह नहीं पीते हैं, अपनी सेहत का नहीं ध्यान रखते हैं, तो ये सारी चीज़ें हैं जो कैंसर की तरफ हमें लेके जाती हैं।
तो एक तो खान पान की बात है, तो खान पान पे किस तरीके का हमें संयम रखना चाहिए और किन बातों का ध्यान रखना चाहिए?
खान पान में कैंसर प्रिवेंटिव डाइट्स होती है, जिसमें हम कहते हैं कि हमें फ्रूट्स और सैलड्स ज़्यादा खाने चाहिए। खास करके अगर विभिन्न रंग के जो जैसे कहते हैं ब्रेकफास्ट वगैरह में फ्रूट्स वगैरह होए, और अगर विभिन्न रंग के फ्रूट्स वगैरह होए तो उनमें एंटीऑक्सीडेंट्स वगैरह होते हैं and they are suppose to prevent cancer.
हम्म। Ji.
Similarly जितना हम प्रिजर्व्ड फूड्स को कम खाएं, जितना हम आर्टिफिशियल चीज़ों को कम खाएं, उतना बेहतर होता है। अगर आप नॉन वेजिटेरियन खाते हैं तो red meats are suppose to be harmful, मतलब red meat और वाइट मीट की तुलना में हमेशा वाइट मीट को लेने की चेष्टा करें।
हम्म।
वाइट मीट यानी कि चिकन हो गया या फ़िश का मीट हो गया, that is much better than red meat. इसी तरह से जो प्रोसेस्ड मीट्स होते हैं या प्रोसेस्ड फूड होते हैं या प्रिजर्वेटिव वाले फूड होते हैं, उसको जितना अवॉइड किया जाए वो बेहतर माना जाता है।
आप चूँकि Max Hospital में ऑन्कोलॉजी डिपार्टमेंट को हेड कर रही हैं, इसलिए मैं आपसे पूछ सकता हूँ कि इस समय सबसे ज़्यादा किस तरीके का कैंसर आपको नज़र आ रहा है?
मेट्रोस में स्पेशली लेडीज़ में Breast cancer काफ़ी ज़्यादा बढ़ता जा रहा है। इसके अलावा हमारे शहर में आप जनरली जेंट्स में आप lung cancer and north India में because of tobacco habits mouth cancer या हेड एंड नेक कैंसर बहुत कॉमनली पाया जाता है।
जी, मैं आगे बढ़ूंगा, थोड़ी मिथ्स के बारे में आपसे बात करना चाहूँगा। कैंसर पीड़ित मरीज तो दो तरीके का दर्द झेलना पड़ता है। पहला दर्द तो उसका होता है कि वो खुद कैंसर से पीड़ित है, और दूसरा दर्द ये होता है कि घर वाले भी उससे दूर भागने लगते हैं। उनका ज़्यादातर का मानना है कि कैंसर उनको छूने से हो सकता है, उनके बच्चों को भी कैंसर की बीमारी पकड़ सकती है। तो ये कितना बड़ा सच है या इसमें कितना क्या मिथ है ये?
This is actually I से कि बहुत दुखदाई बात है कि एक कैंसर का मरीज़ तो एक वैसे ही मतलब कि एक तरफ कैंसर से जूझ रहा है, दूसरी तरफ कई लोग हमारे समाज में आज भी बिलीव करते हैं कि शायद कैंसर के मरीज़ के साथ अगर वो हाथ मिलाएंगे या फिर वही खाना शेयर करेंगे या उन्हीं बर्तन से खाना खाएंगे या उनके साथ मतलब आ, मतलब कैंसर छूत से उनको हो सकता है। कैंसर छूत की बीमारी नहीं है। Cancer does not spread by kissing, hugging a cancer patient और बाय शेयरिंग फूड या बाय या फिर उन्हीं के यूटेंसिल्स या उन्हीं में है, उन्हीं के साथ किसी तरह से शेयर करने से। कैंसर छुआछात की बीमारी नहीं है या कंटेजियस नहीं है, और इसलिए बहुत ज़्यादा है कि हर आदमी इस चीज़ को जाने। और अगर हमारे परिवार में किसी को कैंसर है तो और भी ज़्यादा ज़रूरत है कि उसको संभाला जाए, उसको आ, उसके साथ संभावना, उसके साथ सहानुभूति होए, बंदा उसके साथ इंसान अच्छी तरह से पेश आए, और उसको अगर दूर कर देंगे तो वो ठीक बिल्कुल नहीं है।
आप बहुत सारे पेशेंट से मिलती हैं, उन पेशेंट्स के किस तरीके के ऐसे क्वेश्चंस हैं जो मिथ हैं बहुत बड़े, तो क्या आप थोड़ा विस्तार में बता सकते हैं कि पेशेंट्स या उनके घर वाले आपसे किस किस तरीके के सवाल करते हैं और जो बिल्कुल भी जायज़ नहीं होते हैं?
आ, सबसे बड़ी मिथ तो अभी आप ही ने बात करी कि ऐसा मैंने कई बार देखा है कि मतलब कि किसी के घर में जब कैंसर हो जाता है, स्पेशली अगर किसी बुज़ुर्ग को कैंसर हो जाता है, तो बहुत बार ऐसा होता है कि घर के बच्चों को, छोटे बच्चों को या बाकी लोगों को इस तरह से हिदायत दी जा जाती है कि उनसे दूर रहें, उनसे ना मिलें, जो बहुत ही गलत धारणा है।
हम्म।
और ये मैं कहना चाहती थी कि इसको बहुत जानना ये बहुत ज़रूरी है कि अगर किसी को घर में कैंसर है तो उनके पास आने से घर में बाकी लोगों को कैंसर नहीं हो सकता। सिमिलरली और भी बहुत सारे मिथ्स होते हैं। कैंसर के बारे में लोगों का एक ये धारणा होती है कि अगर आपके घर में किसी को कैंसर है तो आगे बच्चों में कैंसर ज़रूर होएगा, या फिर अगर आपके घर में किसी को कैंसर नहीं है तो किसी को कैंसर नहीं हो सकता। तो इसमें भी ये लोगों को जानना ज़रूरी है कि सिर्फ 10% यस कैंसर हेरिडिटरी होता है, कैंसर फैमिलीज़ में रन कर सकता है, पर लेकिन सिर्फ 10% कैंसर ही इनहेरिटेड होते हैं, मतलब जो फैमिलीज़ में जेनेटिक रीज़न से इनहेरिट करे जा सकते हैं। बाकी 90% कैंसर ऐसे लोगों में हो सकते हैं जिनमें शायद कोई फैमिली फैक्ट फैमिली में किसी और को कैंसर ना होए, मतलब बाकी 90% कैंसर सिर्फ हमारे लाइफ life style या बाकी एक्सटर्नल फैक्टर्स की वजह से हो सकते हैं।
जी, तो डॉक्टर मीनू वालिया से हमारी बातचीत कैंसर को लेकर जारी रहेगी। आगे के एपिसोड्स में हम सिलसिलेवार तरीके से हर कैंसर की डिटेल में बातचीत करेंगे। यदि आपके जहन में भी कोई सवाल है, आप कैंसर के बारे में कुछ पूछना चाहते हैं, तो नीचे दिए गए ईमेल एड्रेस पर आप अपना सवाल भेज सकते हैं। मीनू वालिया आपका जवाब देंगी। मैम, आज के लिए डिजिटल को इतना समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। लगातार हमारी आपसे बातचीत जारी रहे।
Thank you.